हेलो दोस्तों, brijrajkitchen में आपका स्वागत है। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ गर्मियों से बचने के लिए और राहत देने के लिए आम पन्ना, जो बनाना बहुत ही आसान है, कच्चे आम से तैयार होता है। बस घर से जब भी बाहर निकलिए एक गिलास पीजिए और गर्मियों से शरीर को बचाइए। यहाँ पर मैंने चार आम को ले लिया है धुलकर। आम को हम डाल देंगे कुकर में। आप यहाँ कढ़ाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर कढ़ाई में लगेगा टाइम, इसलिए आजकल सब लोग शॉर्टकट मारते हैं और सभी लोग कुकर का इस्तेमाल करते हैं। एक कटोरी पानी डाल देंगे, इसका लगा देंगे हम अब ढक्कन और कुकर को हम इंडक्शन या फिर गैस पर हाई फ्लेम पर छोड़ देंगे दो सीटी आने तक। हमारी कुकर में सीटी आ चुकी है, दो सीटी लगाएँगे हम और कुकर को कर देंगे ठंडा। जब कुकर ठंडा हो जाए तब इसे खोलेंगे। देखिए आम हमारा अच्छी तरह से गल चुका है, इसे हम एक थाली में पलट लेंगे। इसके पानी को हम फेंकेंगे नहीं, इसके गूदों के साथ हम मिक्सी बाउल में डालकर पीस लेंगे। इसके छिलकों को हम अलग करेंगे। देखिए आम हमारा अच्छी तरह से गल चुका है। अब चम्मच की सहायता से सारे गूदों को हम अलग करेंगे छिलकों से। ऐसे एक एक करके सारे गूदे अलग हो रहे हैं। अब यहाँ बीच से भी गूदों को अलग कर लेंगे हम। इस तरह से हम आम में से सारे गूदे अलग कर चुके हैं। अब यहाँ हम लेंगे मिक्सी बाउल, जिसमें हम उबले हुए सारे आम को, आम के गूदों को हम डाल देंगे। गूदे सारे हमारे मिक्सी बाउल में जा चुके हैं। अब यहाँ पर हम दो हरी मिर्च डालेंगे, दो अदरक के टुकड़े और पुदीना के पत्ते। आधा चम्मच हम भुना हुआ जीरा का इस्तेमाल करेंगे और नमक, काला नमक का इस्तेमाल करेंगे आधा चम्मच, और इसे हम बारीक पीस लेंगे। हमारा पेस्ट बारीक पीस चुका है। अब इसमें हम डालेंगे एक कटोरी चीनी। इसको भी इसके साथ हम पीस लेंगे। चीनी डालना बहुत ज़रूरी है। अब इस तरह से देखिए हमारा पेस्ट स्मूथ सा पेस्ट बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब इसे हम एक जार या फिर टिफ़िन में पलट लेंगे। देखिए कितनी आसानी से गिर जा रहा है टिफ़िन में। सारे पेस्ट हमारे टिफ़िन में जमा हो चुके हैं।
अब इस टिफ़िन को या फिर जार को फ्रिज में रख सकते हैं आप दो से तीन दिन दिन, दिनों तक। और आपका जब मन करे तब आम पन्ना बनाइए और पीजिए। ग्लास में मैंने बर्फ़ को डाल दिया है। पुदीना के कुछ पत्ते डाल देंगे। भुना हुआ जीरा पाउडर और काला नमक थोड़ा डालेंगे। अब यहाँ पर हम बनाया हुआ आम पन्ना डालेंगे, दो चम्मच। अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो तीन चम्मच कर सकते हैं। बड़े चम्मच से मैंने दो चम्मच, दो दो चम्मच डाला है आम पन्ना। अब यहाँ पर हम ठंडा पानी डालेंगे। इसे हम चम्मच की सहायता से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से हमारा आम पन्ना बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। मज़ेदार और टेस्टी। जब भी घर से बाहर जाइए, इसे एक गिलास पीजिए, लू से बचाइए। है ना बनाना आसान? आम पन्ना तो आप भी बनाइए झटपट।